नमस्कार शत्ता नपाउंदा सम्मा मावादी नेता हरू आपस्मा मिले र युद्ध लड़े शत्ता पायपची आपस्मा इन लड़े र मासी है सत्ता के लागी जुटे का रहे शन भने सत्ता के कारण फुटे र सकीनू बने सुभाविक नहीं माननू पर्यो बन्चनी जस्ता लाई तरस्ते मावादी का नेता रू भन्ने गर्थे बंदुक को नाल बाटा सत्ता जन्मन छा तर द्रिश्य अरको के देखियो बने निजी र नाल नाता कै स्वार्थ मा लिप्त भायपची पाये को त्यो सत्ता गुम्न पनी कत्ती बेर लागधोर रहे न छा बंदुक को नाल बाटा हत्यायको सत्ता नेता रतिन का नाल नाता ले सखाप पारी दिये बंदा अत्युक्ति न अगला मावाधी ले गरी देखाऊने सामर्थ येदी राक्तियो रो नेत्रित्तो मा साच्ची कई पात्रत्व हुन्ध्योबने पायकोतियो सत्ता को अवसरलाई सदुपयो गर्तियो तर मावाधी सकल दरजाका लागी सत्ता भोग फाब सिद्ध देखिये न, सत्ता प्राप्ति पछी को काल खंडमा मावादी का नेता मात्रई बिग्रियनन उनका कुशंगत र कुबुद्धिले पाटी कारे करता देखी नेता कई संतान, परिवारजन, र नाल, नाता, कुटुम्ब पनी बिग्रिये बिटुलिये फूर्ती सम्यबाद को गरने भाषडमा सरवहारा बर्ग को हित जपने अनी गयर फस्ने परिवारबाद मा, नाता, किरपाबाद मा, सत्ता को चास्निमा साम्यवादी दाभी गरने नेता लेता बुजनु परने हो कि उनका पुत्र पुत्री र जनता का पुत्र पुत्री में समद्रिष्टी उन्च भेद उदैना वाने रा तरह स्वेम अद्दक्षे पर्चंड ले पुत्र पुत्री का लागी केके सम्म गरेनन परिवार बाद मा चुर्लूम में डूबे को नमुना नेता मा पर्चंड उनी पारिवारिक सदस्य बाहेक औरु कसय लाई ब्याबार में भरोशा गरदैनन नत्र हुदा सम्म छोरा नहु काभिल लायक अरु कोई थिये नन रो अवभन्नुष साम्मेबाद को उच्चारन पर्चंड का मोख मा शुहाँँछ यो ब्याभार ले मावादी पाटीले युद्ध छाड़े कई सत्र बर्च भाये जा एकाद बर्च छाड़े र यो दल सत्तामा लिशो जाई टांशीन लागेको पनी सत्र बर्च नही चांचुन फुग्यों तर राजनितिक परिवर्तन का मोटा घटना क्रम र मिती विशेश मा दिवस मनाउने कर्म कांडवन्दा पलती र मावादी कई खास कारण ले जना इस्तर मा मशीन सुधार केई देखी देई न अज्जारों नागरिक को बलिदानी अर्वाउं को छेती दसक लामो समय त्यों अवधी को नास बापत मा प्राप्ति केत गईरों मा केलाये वने नास बड़ी लाभ नगण्यको इस्तिति छा कती सम्मवने मावादी ले आफना खाता मा उपलवदी र अनुहार देखाऊन अरु के ही को ही न भेटे र कुलमान गिशिंग लाही चुनाभी परचा मा उतारनु बरेगो थियो तरसे कुन जसरी कांग्रेस मां बीपी गड़ेश मां र किश्न परशाद अनि एमाले मां पुष्पलाल मदन र मनमन हरुको नाम सर्दाले लीन जा तेसे गरी मावादी मां सर्दाले लीने नाम बारे घुतलियो यदी भने याउटे नाम बेटन मुश्किल जा कुनाई वेला परचंड पत वनेर आपने नाम मां विचार सिद्धा अंतर कारेक्रम पए गरायका सुप्रीम परचंड युद्ध सांती र व्यवस्था परिवर्तन संग जोडिये रत अवस्य तो नाम आउने छा परचंड को तर स्तरद्दा उनको नाम संग सेश रहने कुनाई युक्रम तो चलिरायकाई छो ते सई परकार नेपाली राजनितिक इतियास मा परचंड नाम इस्मरण मा तरहने नाई चो तरह सर्दाकम घिना ज्यादा त्यों परचंड नाम मा थी आई लागने तेखिन चो सत्ता का लागी जेपनी गरने नमुना अउतारी नाम चस्तो बने का सन अभ्द्धिक से परचंड अर शत्ताका Montlis नाम मां ले शिद्धने लागे को डल अब पुस्ता पिरोली ने इस्थिती पनी नहला भन्न सके दाएन। अब देएता पुरा भय को ठानने रोग जस्तो बाबुराम मा जबर्जस्त देखिदे आयको छबुस्ता निर्दोशिता रशुद्धता को साच्चिके प्रमाण दिन चाहे का उन भने चाहे का थिये भने बाबुराम ले आपने घर मा बयान का लागी प्रहरी को CIV बोलाउं अब देए न थे बरू आपई CIV का जाने थिये वी र उस्तई अभियोग मा कसाई लाई वकिल र प्रहरी का अखडा मा ताने र बयान लिने अनि बाबुराम लाही उनकाई घर को बैठा कक्षे मा बयान लिने यो कसरी साम्यभादी मान्यता अनुकूल को कुरावायो अखाये का यसता अरू धेरै द्रिष्टांत अरू किश्चा अरू चन दिमाग मा आईता हालेओ कि बुडिगंड की मा नौ अर्व गोटाला को सबूत पर्मान आभुसंगर र आयेको धमकी दियेर बाबुराम ले पची सवय फास फुस पारेको ज्याहरलाई पन इस्मरान अर्व गोटाला पर्दाफासगर ने जोखिम उनले उठाये का हुन ररक पची के पुगेर प्राप्तवायर त्यो गोटाला थपक कई विशाये का हुन त्यो भावुराम ले नही जानून रामबादूर थापा बादल ले आपनो छोरा पर्तिक को हालत के बनाए छोरा नही इस्थितिका मुख्य कारक पिता बादल नही हुन बादल संगा पईले को त्यो गर्जने ताकत अव बचे न चाहिनौ कीना कि उनी आफूता सत्मा रहेनन पुत्रलाई समत बिटुलेयार बर्भाद पारे आफुपीनी सत्मा रहेनन पूत्रलाई बनी बिटुलेयार जाडे मावादी का स्वैन्य रणनितिकार भने र कहली एका बादल अईले गुप्त बास को निम्चारो हालत्म खुम्चिये काशन। मावादी छाडे का एमाले मा नपत्याई एका तेसमाथी पुत्रलाई समेत साथाई लिये र कांडमा डुबे का बादल का लागी अव नईतिक बालमा खरो उत्रन गर्जन र बर्शन मुश्किल मात्रयाई न असम बप्सर वाईशा के कुछा। पुर्व उपरास्ट्रपती नंदवादुर पुनले पुत्र दिवेश पुनलाई कथित साम्यवादी सिच्छा दिये रही तो वला बदमासी भन्सुन ठेका पट्टा र कमिशन खोरी मा दिपेश को नाम छ्याप्ति आई रहाएक होंचा। सर्वहारा दावीगरने नेता एका एक उपरास्ट्रपती बने र यो देश मा बिरलाई प्राप्त हुने सम्मान र सेवा सुविधा प्राप्त मुदा पनी। पुर्व उपरास्ट्रपती परिवार लाई पुगेन पूत्र का कार्नामा र कमावू धन्दा का निरंतर खबर हरू बनिनाई रहे पिता बाट पूत्र का कुकर्मा मा छेक भार का पर्यास भाय का कताई सुनिये न देखिये न। और का प्रभाब साली निता जनार्दन सर्मा अर्थमंत्री उदा कर का दर हेर फेर मा दागी है गिरेर गरेको काम कई परिडाम होला जुझारू जनार्दन को अचेल मनोबल पनी गिरेको छो। कई फ्यत पुन काम कर्म गरे पछी नूर कसरी गिर्दो रहे छा भन्ने मानक प्रमाण जस्ताब बने का छन जनार्दन सर्मा बर्षमान पुन को तव बिदेश को महंगो उपचार खर्चले नई सर्वाहरा क्रांती रा साम्मेबाद को गंत ब्यलाई गिजाउं छा। उनहीं ले सोचुन की जन्ता को तवमा उनले पाय जस्तो स्वास्ते सुविदा नसीब छा, जन्ता को तवमा त्यो प्राप्त छा। देशमा मात्राइ नवचयर विदेशमा पुगे रा बारम बार को महंगो उपचार त्यो पनी अपार दर्शी, नेतालाई राज्ये बाट कराऊनाउं को उपचार सुविदा मिलने, तर जन्तालाई शिठामोल समेत नमिनने इस्तिति पर्तक्ष्य भोगे जाने का बर्षमा बर्शमान पुनले सम्मे बाद भजाउनों लाजको पसारोसर आउन्च लठी कैई छा स्वास्ते सम्मेदन सिल मामला हो भनेर सहन चित्त भुजाउन पनी सकी अला तर पाटी पद स्वपान मां मरिहत्ते गरने पाटी को पद मां मंत्री नभई नवने आप राधिक पात्र हरुशंग को उठा बस इसता अनेकन कारण हरुचन बर्शमान पुनले आपनो छबी सगलो राखन सके का छहे ना मावादी बाटाई उदाय का नेता तोब बादुराय माजी पुत्र सहीत अईले जियल माँ छन जनवादी क्रांती जनवादी केंद्रियता सर्वाहरा बर्ग को हीद साम्यवाद को फूर्ती लगाउनेले आपने छोरा लाई गईर कानूनी धंदामा लगाएर अबईद धन माल कमाउन उद्धत गराउन को अर्थक क्ये हो जनता को हालत जेशुके ओस हामी धन धन्य उन्हों परचा बनने दुशित मनसुवा टोब बाहदुर का लागी धुरी बाट पाप बनेर कराय को छा पिता पुत्र अईले नकली सनवाद आर्थि परकरण मा जेल भुगतान मा चन्छन शगला सर्वहारा वादी खांटी साम्य वादी नेताहरू मावादी मा येदी उन्थे बने पाटी मा बिचलन रबिग्रह नै आउने थियन येती छित्त येती बिग्न तुट फुट रचिन भिनना हालत मा ये पाटी पुगदाई न थियो चुनाम्मा जन्जन पुचे दल यो बन्दाई न थियो लोभी पापी चरित्र कई उपस्त हो कि नेताहरू बीच स्वार्थकु सिना जप्ती चले और छोटो समय में पाटी चक्ना अचुरवायो देखे बुजे जाने का आरू बंजन अद्दक्षे परचंड युद्धकालमाई पनी सुख सु लक्ष्या आर्ड अडेश चरकई थियो जन्ता का छुराशोरी भोगभोगई मरने नेता मोचको जीबन माचने भनेर उतिवेलाई गाईगुई चल थियो तर कारवायो परिने मारीने डर ले परचंड को खुले रा आलो चना हुन्न थियो अईले पनी डरकई कारण पंग्तिमा खुलस्त बहस हुदैना उनको बसने आवास्तेखी संगत र उठावस निकाई संदे आस्पद अपारदर्शी र कई फियत पोन छा 2064 साल को पईलो समिदान सवा चुनाम मा मावादी देश काई सवे भंदा ठूलो पाटी बनेओ दुनियाता अस्चर्यमा परेव नई मावादी नेता समेत प्राप्त चुनावी शभलता बाटा चकित थिये पछिता मात चडे र मावादी मै मत तने बनेओ र फल पनी पाये को कामकाजी पूर सत्ता मावादी को कौशलता अभा र मात को उभार का कारण ठीके नौ एकपछी और को फसाद मावादी का लागिया आई लागयो 35 वर्ष भयो पर्चंडले मावादी पाटी हडपे को एक छत्र राजगरे को त्यो पाटी में अजे 10 वर्ष उनको प 25 वर्ष मान नवारेको काम पर्चंडले अवकिया उन्जा बस पर्चंडले को सत्ता भोक को बाकी त्रिष्णात मेटी अला थिवन्दा अरू आशगर्नू बेर्थ छा पर्चंडले कारण उनका कतिपए साथी अरू अईले उनिशन न चैनान सायात्री अरू जस्ते बावर अरू बाट्राम बत्राय मोहन बाइद्य वीपलव सिपी गजुरेल बादल ट्वपा अधुराय माजी लेखराज बत्त गो लोकेंदर बादू बादू बिष्ट रारू थुप्रेनेता पर्चंड बाट क्या उने वाला चाईना वने रा लाखा पाखा लागे चुनाब हार अरू आर पनी साम्षाद्र मन्त्री बन्ना पाईने भयका है कारण नारनकार जिरेष्ट अरू जास्ता क्या ही परचन संह तासी न आई लागे का आरू पनी फेरी अं मतलब महावादी बाट छुट्टी एका धेराई नहीं छन तरह महावादी में ताशी ना आयेका आरू पनी एका छन महावादी नेता आरू जनता जनक्रांती महावबाद साम्यबाद सरवारा को ही जसता कुरा बस बजाउन कै लागी जब छन खास्मा उनियर को ध्यान निजी एवं पारिबारिक स्वार्थमय रहे चा वन्ने एथार्थ तेसको भेद अरू खुल्दए गए का छन मावादी जे दावीगर थे जस्ता तेखी नखोष थे तेस्ता रहे नचन वन्ने असलियत खुट्टि दई खुट्टि दई गए एमाले पाटी एक था पछी कतिपाई नेतारू मावादी रा परचन छाड़े रा एमाले रा ओली तर्फ लहसी है उताई रहे तेसका पछाडी को कारण विचार सिद्धान्तले अईना स्वार्थले काम गरेको देखींच विगत आगत निती नियम दर्षन आदर्ष क्याईको प्र टोब बादूर राय माजी लगायत काई नेता न मावादी मा राये न तो एमाले माई खास अस्तित्त मा अईले छन दर्षक में चर्चा पांकी छा मा विश्राम पछी आउने छू रा मेरो अपेक्षा छा अगाडी पनी साथा ही रहनू हूने छा विश्राम पछी स्वागत्छा दर्षक बेन कोशी परदेश मा समाज बादी मुर्चा वाज मंच थियो त्यो मंच मा परदान मंत्री समेत्राय का मावादी अध्यक्षिय परचंडले अपना एको दूर्द जुक्ती का बारे मा हमी इस पछी चर्चा गर्चा हूनू अरको अर्थ तंत्र का फाट मां अंत्राश्चिय मंच मां नेपाल को आलत जन जन निरिया बंदाई गये कोशा हमरो आलत दय अनिया छा तरा उल्लेख निया चाहिं किये छा कि किर्केत्मा नेपाली खिलाडी विश्व को नम्मर वान टीम पाकिस्तान संग भीडे अनि और को नाम टीम भारत लाई टक कर दिये किर्केत्मा स्वगरमा थार हिमाली खंड इमरो हिमाली संपदा अनि बुद्दर लुम्मेनी जस्ता इस्ता संपदा अचन जसले नेपाल को साख बल्ला तल्ला केई भाय पने जोगा आये का चन तर यहुटा देश को सासकिय एबं वेवस्ता प किया खूबी का हिसाबले नेपाल हामरो देश कठी बराको हालत मा चार यह नुशाय चिमे कि भारत मा विश्व का महासक्ति रास्ट भेला हुदा नेपालले खाई पत्याउने निम्तो सम्मा पाया अनि वाजाउने फेरी रोटी बेटी सम्बंध जब कि बंगला देश ले भव्य निम्तो पायो भारत मा थर नेपाल गनिता मनिता मैं परे न चीमे कि भारत ले यही सेप्टेम्बर आठ देखी दस तारीक सम्मा ही जो सम्मतियो चले को थियो गुरूप अफ ट्वंटी अर्थाथ जी ट्वंटी सिखर सम्मिलन संपन्न गरे को चा भारत मा बरकर परदान मंत्री रिशी सुनक चिनिया परदान मंत्री ली चैंग जर्मन चांस्लर उलाफ स्कोल्ज फ्रेंच रास्टरपती इम्मेन्योल मैक्रोनी साउदी ओरब का महमत बिन सलमान जापान का परदान मंत्री फुमियो किसिदा लगायत विश्व का सीर्षनेता सहागी थिय आम्रोजी में भारत मां तरह भारत को प्रम जिमेकी भायरपनी उच्छ इस्तर को थियो सम्मेलन मां नेपाल को साथी अईशियत मां समेथ सवागी तरहेना भारत ले यदि चाहे को भये नेपाल कम शेकम परेवेक्षक को रूप मा एक कुना मा भयेपनी सभागी हुना सक्तियो विश्व का महा सक्तिशाली और्थ तंत्र भयेका देश अरुको महा कुम्ब मेला तेहां भाहिरां अदा छेव में बसे रा नेपाल ले तुलू तुलू नियाल न भायेक और केई गर न सके न जब की भारत ले अद्दक्छे रास्ट को हैश्यात बाता छीमे की बंग्लादेश लाई जी ट्वंटी सम्मिलन मा स्वागी गर आयो निम्ते आयो बंग्लादेश मात्रे वही न टाडा टाडा का इजिप्ट, मरिशस, नेधर लेंड, नाइजेरिया, ओमन, सिंगापूर, स्पेन, ला समित अरग इमिरेट जस्ता देशलाई समेत पाउना का रूप मा भारत ले जी ट्वंटी सम्मिलन मा निम्ते आयो दा रोटी बेटी को नाता बजाउने नेपाल लाई निम्तो सम्म पठाए न भारत ले नेपाल ले आखनो स ठप पुष्टी भायको छाँ, आमरा नेता अरले भारत संग को सम्मंद ठप सुमधूर, उन्नत, गनिष्ट वनिराने भारत ले जन्जन हेपने, यो दुईता क्रम संग संग इचले को छाँ, आले पर्दान मंत्री प्रचंड बारत भर्मण बार्ट फरकता फुर्ती साथ संग को सम्मंद मां ब्रेक्थूरू भायो, भारत में नेपाल अतिरिक्तम अत्व दियो, बिगत देड़ दसक देखी, भारत को बंगलादेश संग खास संग को सम्मंद विकसित भायको मानिंचे, जम्मां डेड़ वर्षा, तर नेपाल संग निक कई पुरानो मित्रवत भारत को प्राथमिक्ता मां बंगलादेश परे ओ, नेपाल परे ना, जल्वायू परिवर्थन पनी एक छो, जल्वायू परिवर्थन को असर रतेशको प्रभाव नेपाल जस्तो देश मां ब्यापक इस्तर मां रहेको बताईन छ, येसको यवड़ा एक्टीब नेशन का र भारत ले निम्तो दियेको थियेन, तर भारत का लागी नेपाल पईलो वनेर वासन मां वावाही लुटने नरेंद्र मोधी को असली मनोधसा, येसवाट था प्रस्टबायको सचिमेक पईलो वन्दै मोधी वासन ले फुरूंगत पार्चन, तर भ्यावार मां वने बाईरी देखियो, तर समिन सार्क र विमिस्टेक का अलावा, G20, G7, आशियान, ब्रिक्स, संगाई, सहयोग, संगठन, नेटो, ओपेक जस्ता थुप्रे अंतराष्टे मन्चहरू छन, सार्क र विमिस्टेक बाहेक, इंतराष्टे मन्चहरू मां नेपाल को सभागितार उपस्थि खास सई होदैना, बाउपछिय तथा अंतराष्टे मन्चहरू मां नेपाल को हैश्यत र विमिका, देखिदैना, इस तई विश्व कुट्निती मां बनी नेपाल को प्रवापकारी हैश्यत छाईन, जनजन गुम देगई गई जया, नेपाल नहीं तेस्तो देश थियो एक जसले सांथी खेत्रको अलगे अडान र मौलीक उपस्थिती विश्व मन्च मां एजन्दा वनाया र पेश गर थियो, एजन्दा प्फाल थियो नेपाल, कुने समय थियो नेपाल असं लगन रास्ट र वरको सिखर सम्मेलन मां गर्वीलो उपस्थिती रागतेव, तर अच नेपाल शार्क को सस्थापक हो तेई शार्क को अस्तित्त पनी अईले भारत ले सखापई पारे दी सकेव बन्ना होन्छा। नेपाल ले सन 2017 मां थेस्रो, 2002 मां एकहारों रचावद मां अठारों सार्क सम्मेलन को आयजाना गरी सकेव शाक्या कास्मान लोगा। शार्क को 19 सम्मेलन को आयो जक पाकिस्तान तया थियो रो मिति पनी घर की सकेव तरे पही देमीं। तोई पनी सम्मेलन पाकिस्तान में अजे उनों सके न, सार्क भारत्र पाकिस्तान बीज को मन मुटापका कारण अस्तित्व रक्षा कई लडाई में अईले संगर्शर अच्छ भारत्र का परदाल मांद्री नरेंद्र मोदी ले आफनों दोस्रो कारे काल का लागी शपत गुराण सम्मार्व मां सार्क लडाई चैनी, पन्छाय शार्क लाइ माननेता दिये नन बरू बिमेस्टेक माँ आबद्ध राष्ट का कारेकारी पर्मुखरूलाई मात्र निम्तियाय का थिये मोदीले दोस्रो कारेकाल को सपतली दा शार्क परती भारत स्राइशून न रहेको एस बाट पने थप पुष्टी हुन जब नेपाल ले सब आगीता जनावने अंत्राष्टी है महन चरू मद्द येउटा हो बिमेस्टेक उन्नाइस संतानम्बे मा इस्थापना भायको बिमेस्टेक मा नेपाल संथानम्बे मा परेवेट छेक राष्ट को रूपमा रहो शन्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् नेपाल को उपस्थिती अंत्राइस्टिये मन्च वरुमान शार्क रब विमिस्टेक पनी भारत को युटा खठपुतली जस्तो बनेका छन भारत चांच न चाऊँछा भारत चांद है न स्थीर आग दिन्च तेश्वता समिक्त राष्ट्रसंको महासरवामा नेपाल ले हरेक प्रधानमंत्री पर्चंड महासरवा को वैठक का लागी युट्नितिक व्रित्तमा समिक्त राष्ट्रसंको महासरवाला खासाई उपयुक्त थालो मानिदैने कुट्नितिक मामिला का इसाबले तरह विश्वका नेताहरुको तेहां भेट हुनाले रा साइडलाइन बारता ह अर्थात महत्वा दीन जब पचलो समय नेपाल अंत्रास्टिय मन्चवरो मा निम्चवरो हालतमा खुमचियेको कुडा G20 मा भारतमा छिमेकमा भायको सम्मिलानमा नेपाल को कुनेपिनी प्रकारको उपस्थिति नहुनुले जालकायाको चा यह पर्संग किनाने बर्खरे म आत्ये तो G20 धारतमा संपन्न भायको संदर्वा मा आमें यह जडिम तरसमीन यह उटा अरको संगठन को चर्चा संदर्विक्ष रति हो ब्रिक्स अंत्रास्टिय मन्च मा नेपाल को उपस्थितिका संदर्वा मा गुलबल साउथ का उधिये मान अर्था तंत्रा अरको समु अनि अमेरिकी नेत्रित्तो को विश्व व्यवस्था लाई चुनाउती दिना सकने वैकल्पिक यह उटा समुह एवम संस्थाको रूप मा ब्रिक्स लाई लीने गरेको छो ब्रिक्स मा ब्राजिल रूष भारत चीन रद चिन अफ्रिकी देश हरू छन अमेरिका अन्दा बा ब्रिक्स का चीन रभारत ब्रिक्स को चर्चा किना यहां सांदर ब्रिक्स हरू अईले बंगलादेश जस्ता 40 देश अरू येस मा जोडी दाई छन थपी दाई छन तर नेपाल बने ब्रिक्स मा पनी अटने वाला छै ना बिश्व मंच मा कुटनितिक हैशियत नपुगदा अनि कमजोर राज़ितिक एवं आर्थिक अवस्ता का कारण नेपालले बिश्व मंच मा थुप्रई उपस्थितीर अवसर होरू गुमाईर हैको जानकार होरू बता हुशन नेपालला येस्ता अंत्रास्टे मंच अरूमा उकास नका लागी आमरा छीमेकी चीन रभारत ले पनी खासाई स्वयोग होई न बरू अस्वयोग ज्यादा गार्ने गरेको चर्चा होंच विश्व मंच मा सांती छेत्र को नेपाली प्रस्ता मा आमरा छीमेकी ले नहीं बाईरी स्तर को बाईरी सरह को भुमेका खेलेका बिला-बिलामा चर्चा भाई नहीं रहांच कुनी अंत्राइस्टिय छेत्र मा भारत्र चीन को बढ़धो प्रभाब बाट नेपाल ले फाइदा उठावनों पर्ने मा जन गाटा थप्येको एदा कदा महसो शुने गर्चा कुट्नितिक मामिलामा नेपाल कती कमजोर्च वन्ने कुरा हालाई चीन ले नेपाल को चुच्चे नक्सालाई बेवास्ता गर्देई जारी गरेको उसको नक्साले पनी दर्साव उचा इस पीशए मा ओईले समय नेपाल को प्रराष्ट मंत्रालाईले मौंता साथे कुचा नेपाल का लागी चीन का राजदूतले नेपाल भारत को संदर्वा जोडेर दियेको युटा नेपाले लिम्पिया दूरा लिपुलेकला समेटे र पतनी सवापाता सर्वा सम्मती रूप मा नया नक्सा जारी गरेव तरत्यों नक्सा बारे अंत्राइस्टिया समुदा आलाई जानकारी सम्म गराउने आमरो अक्कल पुएना आत्मरतिमा रमाउने खुबाई चेस्टा गल डूरा ठाइस्टै मंत्री रंगरायाली खंडी सम्मेटे रूप मेंसी रिदात ठाव भी तरत्यों नक्सा लं च्वाप पुआ बietetना कंया नेपाल को प्रेंश्ट मंत्राइस्टै र प्रतृड शेता अक। इगु छ, दलिये स्वार्था छ, आग्रह पुर्वाग्रा छ, बने घर बाईर नेपाल ले कसरी आफनो उपस्तिती मजबूत पार्ण शकला, दखल राखन शकला, अनेकन कारण अरुछन नेपाल ले आफनो कुटनितिक सामर्थे गुमाउनुका अनी विश्व मंचमा कमजोर अर्थटनितिक विर्थ्व मंचमा अन्त्राष्टिया मंधे आफनो इस्थान आफनो मंचमा ड़ने घर गपूमाउनुका प्रधान कारन नेपाल मंचमा अरुपनितिक साम्स्तियो अरुपनित्रगा अनेपाल नेपाल है अर्थ तंत्रगलाई का देश, अमेरिका, भेले, चिन भारत जापान जस्ता ठुल अर्थ तंत्र भाय का देश वर को बीच मा तुल नाता गरना सकी दाइना तरह इदेश वरू सम्मिलित सम्मेलन मा ती संगठन अरू मा कमति में चिमेक मा भाहि रहा हुदा त्यां साची आईशिया कई उपस्थितिको अभसर एदी मिल थेयो अनुसराण गरने मौका उने थियो तरह त्यो मिले नर अन्ते मा युटा अरको उलेखनी परसंग अचा दर्समिन परचन देखी विपलब सम्मों अटायको समाज बादी मर्चाले संबार कोशी मा संदेश सवा गरेको छा मर्चा का यसता सवा देश का अन्य स्थान मा पनी भायका चंतर कोशी को सभा मा युटा फरक द्रिश्य देखियो मंच मा टांगी एको मुख्य ब्यानर मा कोशी परदेश को नाम नहीं लेकिये नाम नहीं लेकि सवा अफत्यगर ने जुगति अपनाईयो इस अगी संदेश सवा हरुमा इसता ब्यानर हरुमा परदेश को ना पर्देश को अउपचारिक नाम नलेखी नू समिधान को बरिखिला बंदे आलो चाना इले शुरुभाया को छार पर्देश को नामा करन का विशय मा मर्चामा सामेल दालोरू बीच में विवाद रहे को थप प्रस्टवाया को छावा मा पर्दानमत्री प्रचंड नेकपा य डिपलेव जशपान अधिक्से उपने म मर्चान सामेल छामेल द्रुखामा सामेल पर्देश को नामा करन्होधा मर्चा को प्रमु घठक मावाधिले को सीतो पकहसे मा मत्यान गारेको तिय た बने नेकपा यास रजासपाले विपक्षे मां मद्दान गरेका थिए। बने नेकपा यास रजासपाले विपक्षे मां मद्दान गरेका थिए। बने नेकपा यास रजासपाले विपक्षे मां मद्दान गरेका थिए। आजनितिक स्वार्च भजाऊना छाड़ेको छाईना पर्धान मंत्रिने उपस्तित मंजमा समसद बाट विदिवत पारित भायको नाम उल्लेख नगरीनुले मावाधिको दूरो चरित्र पष्ट पार्छा मावाधिने कोशी नामा करणको पक्सेमा भोट हाल छा अनि पर्चन करते से मतत हτί नहीं कान이면 कोशी नहां पर्षाए से कियु घ। शीं पष्ट प्रेत भाट प HappD.